हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का लेक्चर वीडियो लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 12, muscular system and digestive system in humans. ठीक है, तो ह्यूमन बीइंग में किस प्रकार हमारे मसल्स जो होते हैं वो काम करते हैं, क्या होते हैं muscle systems and digestive system कैसे काम करता है, ये सभी चीज हम लोग को ये चैप्टर में पढ़ना है। इसके लिए ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। कंप्लीटली दो लेक्चर में ये चैप्टर को मैं लेने वाला हूं दोस्तों, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एंड बहुत ही अच्छी तरीके से मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो ध्यान से देखिएगा, ये चैप्टर बहुत ही अच्छा लगेगा आप लोग को। एंड जैसे कि आपको पता है कि हम आपके लिए दोबारा वीडियोज बना रहे हैं दोस्तों, ताकि आप लोग को हर चीज हम लोग वापस से पहले जैसा दे सके। तो हर चीज आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, बस आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है दोस्तों, आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है। जैसा मैंने स्टार्ट में ही बोला था आप लोग को कि थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे हर चीज आपको पहले जैसा मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ। हर चीज आपको दोबारा देखने मिलेंगे, लेकिन आप लोग को ध्यान से देखना है और आपके exam point of view, conceptual knowledge, हर चीज यहाँ पे मैं देने वाला हूँ, बोर्ड पे देने वाला हूँ, हर चीज प्रॉपरली मिलने वाला है। तो ध्यान से जरूर देखिएगा एंड अगर पसंद आएगा तो Like कीजिएगा, share कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों, हेल्प मिलेगी मुझे काफी ज्यादा और आप लोग को भी मैं करते रहूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। पहला लेक्चर है हमारा इस चैप्टर का, जिसका नाम है muscular system and digestive system. तो आज हम लोग Muscular System के बारे में बात करेंगे एंड फिर एक और लेक्चर लेकर आऊंगा जिसमें हम लोग Digestive system के बारे में बात करेंगे। तो Muscular System सबसे पहले यहां पे हम बात करने की कोशिश करें, हेडिंग डाल देता हूं मैं आप लोग के लिए Muscular System. ठीक है, तो muscular system is nothing but muscles. आपके बॉडी में जितने भी टाइप के मसल्स होते हैं ये क्या होते हैं, Muscular Systems में कैरी आउट होते हैं, यानी कि गिने जाते हैं। ठीक है ना। अब हम बात करें मसल्स की, तो सबसे पहले हमको पता है कि there are various types of muscles which are present in our body. अगर हम बात करें हमारा बाइसेप्स ट्राइसेप्स भी एक मसल होता है। क्या होता है हर चीज बता रहा हूं, लेकिन आप सबसे पहले सुनो। बाइसेप्स ट्राइसेप्स मसल है, फिर हमारे पैर के अंदर भी मसल्स है, हमारे स्टमक के अंदर भी मसल्स है, ये भी आपका एक तरीके से मसल्स है। हर जगह आपके मसल्स इन्वॉल्व है। इवन आपके अंदर बॉडी के अंदर भी बहुत सारे ऐसे मसल्स है जो कि आपको पता नहीं होगा कि इसको मसल्स भी बोलते हैं। खाली आपको अगर मसल्स बोला जाए तो आपको दिमाग में तो एक ही आता था कि यही मेरा मसल है, बोलते हैं तेरा मसल दिखा, ये मसल है। लेकिन ये तो मसल है ही दोस्तों, लेकिन इसके अलावा भी इतने सारे मसल्स हैं हमारे बॉडी के अंदर भी बाहर भी, जो आप लोग नहीं जानते होंगे। हर चीज में बारीकी से आपको बताऊंगा। ठीक है, तो मसल्स जो होते हैं एक तरीके से क्या होते हैं, फाइबर्स होते हैं। ठीक है ना, muscles are nothing but fibres, जो कि आप लोग कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो, रिलैक्स कर सकते हो, ये चीज आपको जानना जरूरी है। ठीक है, तो मसल्स क्या होते हैं हमारे, सबसे पहले मैं बताऊं, जितने भी टाइप के मसल्स होते हैं वो बोन से जुड़े हुए रहते हैं। अगर मैं आपको बताने की कोशिश करूं, जैसे कि कि ये ये क्या है, ये भी एक तरीके से मसल्स है। ये क्या है दोस्तों, ये भी एक तरीके से मसल्स है। आपको दिख रहा होगा ये मसल्स है। अब ये जो मसल्स है दोस्तों, ये क्या होता है, अलग है क्या, बोन, इसके अंदर बोन है। ठीक है ना, आप देख पा रहे हो यहाँ पे मैं रियलिटी में बता रहा हूँ, डायग्राम का भी यूज नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको रियल अपने बॉडी का यूज करके बता रहा हूँ। तो फॉर एग्जांपल ये मेरा मसल्स है। अब मसल्स जो है इसके अंदर क्या है, एक बोन छुपा हुआ है, यानी कि एक हड्डी है इसके अंदर। तो जो बोन है इसके अंदर वो मसल से जुड़ा हुआ है कि नहीं जुड़ा हुआ है? ऑब्वियसली आप बोलोगे सर जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों आपको एक चीज मैं बता दूं जानकारी के लिए कि जो मसल्स होते हैं ना, ये मसल्स जब बोन से जुड़ते हैं तो वो एक चीज से जुड़ते हैं। जैसे कि आप कोई कागज एक दूसरे कागज से चिपकाओगे, कोई भी चीज दूसरे से चिपकाओगे तो बीच में आपको ग्लू लगाना पड़ता है, यानी कि एक गम लगाना पड़ता है। तो सेम यहाँ पे गम तो नहीं होता है, लेकिन एक, एक ऑर्गन होता है, एक तरीके से टिश्यू होता है, जो आपका सेल्स होते हैं ना, जो टिश्यूज होता है, जो कनेक्शन का काम करते हैं। तो मसल्स और बोन को जो कनेक्ट करने का काम करते हैं वो चीज को हम लोग बोलते हैं टेंडॉन। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है याद रखने के लिए, ठीक है। आपको एनसीईआरटी के लिए भी काम आएगा, आप एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करेंगे सिलेबस के हिसाब से उसके लिए भी काम आएगा, एमसीक्यूज वगैरह में पूछता है। तो एक चीज याद रखना कि मसल्स को बोन से जो जोड़ता है उसको बोलते हैं टेंडॉन। यानी कि हमारे मसल्स के अंदर और बोन के अंदर बहुत सारे ऐसी चीजें हैं जो हमें पता नहीं है। उसमें से एक चीज होता है टेंडॉन, जो कि आपके जितने भी जगह मसल्स प्रेजेंट है, जितने भी जगह मसल्स प्रेजेंट है, हाथ पैर नीचे अंदर, हर जगह एक टेंडॉन प्रेजेंट होता है जो कि हमारे बोन को और जो मसल्स है उसको पकड़ के रखता है, जोड़े रखता है, ताकि ये दोनों अलग ना हो। तो ये चीज याद रहेगा। फिर एक और चीज मैं आपको बता दूं कि बोन और बोन जब आपस में जुड़ते हैं, ये आपके सिलेबस में भी नहीं है लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूं एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए कि जब बोन और बोन आपस में जुड़ते हैं तो उसको जोड़ने का जो काम करता है उसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों कार्टिलेज। क्या बोलते हैं? कार्टिलेज बोलते हैं। ये भी चीज आपको याद रखना है, ठीक है। अब कार्टिलेज क्या होता है, जैसे कि आपको बताओ कि ये हमारा एक बोन है, यहां तक एक बोन है, फिर यहां पे एक जॉइंट है, ठीक है, यहाँ पे एक जॉइंट है जो कि क्या करता है, ये बोन को जोड़ता है। तो ये बोन को बोन को जोड़ने वाला, इसको हम लोग जॉइंट तो बोलते हैं, लेकिन जॉइंट में ऐसा क्या चीज होता है कि जो जोड़ के रखता है, वो होता है दोस्तों कार्टिलेज। तो कार्टिलेज क्या होता है, एक सॉफ्ट बोन। जैसे कि आपका कान है तो कितना सॉफ्ट है ये, तो ये भी एक बोन है दोस्तों, लेकिन ये सॉफ्ट बोन है, सिर्फ मसल्स नहीं है इसके अंदर। आप देखो क्या टच करके देखोगे ना तो उसके अंदर आपको एक बोन लिखेगा। आपने चिकन खाया होगा तो चिकन में भी देखो पीस आता है वैसा, ठीक है। तो एकदम सॉफ्ट बोन होता है, ठीक है ना, चबाने में थोड़ा क्रंची लगता है, तो वो आपका कार्टिलेज होता है जो कि दो बोन्स को जोड़ने में हेल्प करता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीज आपको मैं बताना चाह रहा था कि मसल्स को बोन को जोड़ने वाला टेंडॉन होता है, बोन बोन को जोड़ने वाले को जॉइंट बोलते हैं, जिसको कार्टिलेज कहा जाता है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और जितने भी मसल्स होते हैं ना, ये सभी सभी क्या करते हैं, एक मूवमेंट करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। तो ये जो मूवमेंट होता है कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन का कैसे होता है ये मैं आपको बताऊंगा। Let's suppose I am taking one of the best example जो कि आपके सिलेबस में भी इंक्लूड है। तो समझ लो ये मेरा हाथ है, ठीक है, मैं थोड़ा सा अपना बाइसेप्स आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। समझ लो ये मेरा हाथ है, अगर मैंने इसको ऐसा किया, ठीक है, ये मेरे हाथ को मैंने ऐसा किया तो ये जो पार्ट क्या हो गया, ये जो इतना मसल्स आपको दिख रहा होगा, छोटा सा ही मसल है, वैसे बॉडी बिल्डर नहीं हूं मैं थोड़ा, ठीक है। तो ये जो मसल्स आपको दिख रहा है दोस्तों, ये क्या हो रहा है, आप देखो, अगर मैंने हाथ को ऐसा ढीला छोड़ दिया ये कुछ भी नहीं दिखेगा, लेकिन जैसे मैंने इसको ऐसा फ्लेक्स किया, यानी कि थोड़ा सा मोड़ा, मोड़ने की कोशिश की, तो ये क्या हो गया, थोड़ा सा फूल गया। क्यों फूला? क्योंकि हमारा जो मसल्स था इसके अंदर, मसल्स तो है ये वाला, अब मसल्स जो था वो क्या हो रहा है दोस्तों, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। तो यही चीज मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं कि हमारे मसल्स जो होते हैं हर जगह कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन में जाते हैं। तो जब भी आप मसल्स को मोड़ोगे, यानी कि क्या हो जाएगा, स्क्वीज हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, तो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो जितने भी मसल्स यहां पे प्रेजेंट थे वो एक साथ एक ही जगह पे क्या हो जाएंगे, जमा हो जाएंगे। तो जैसे मैंने ऐसे किया तो एक साथ वो एक ही जगह पे क्या हो गए, जमा हो गए जहाँ पे, इसके लिए यहाँ पे एक साथ इतना आपको मसल्स दिख रहा है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ये वाले चीज को बोलेंगे कॉन्ट्रैक्शन। तो ये जब कॉन्ट्रैक्ट हुआ इसको बोलते हैं बाइसेप्स, ये याद रखना, मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ, दिमाग में रख लो ये चीज, आप नोट भी कर सकते हो। ये जो ऊपर का पार्ट होता है इसको बाइसेप्स बोलते हैं, ये जो नीचे का पार्ट होता है, जो बॉडी बिल्डिंग करता है, जिन, जो जिम वगैरह जाता है उनको पता होगा ये चीज। तो ये जो ऊपर का पार्ट है इसको बाइसेप्स बोलते हैं, नीचे का पार्ट को बोलते हैं ट्राइसेप्स, ये याद रखना है। तो जैसे हम लोग हाथ को स्क्वीज करते हैं, यानी कि जब ऐसे करते हैं तो बाइसेप्स कॉन्ट्रैक्ट होता है एट ए टाइम, ये जो मेरा ट्राइसेप्स था वो रिलैक्स हो गया, ठीक है, दिख रहा है थोड़ा भी तनाव नहीं है इसके अंदर, रिलैक्स है, एकदम रिलैक्स है। लेकिन जैसे ही मैं हाथ को ऐसा कर दूंगा तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था वो अब हो जाएगा रिलैक्स, देखो रिलैक्स हो गया, ये हो गया रिलैक्स। यानी कि जब मैंने हाथ को छोड़ दिया, ढीला छोड़ दिया, तो ये ऊपर का जो बाइसेप्स पहले कॉन्ट्रैक्ट था अब ये रिलैक्स हो गया। अब नीचे का जो बाइसेप्स है आप देखोगे थोड़ा सा तन गया, यानी कि खींच गया है, यानी कि ये हो गया कॉन्ट्रैक्ट। तो अल्टरनेट कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन होता रहता है, यानी कि जब आप ऐसे करोगे तो ये कॉन्ट्रैक्ट होगा बाइसेप्स और नीचे वाला ट्राइसेप्स जो है वो रिलैक्स हो जाएगा, ठीक है। जब आपने ऐसे किया तो ये हो गया रिलैक्स और ये हो गया कॉन्ट्रैक्ट। तो अल्टरनेशन में कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होता रहता है। वैसे हमारे हार्ट के मसल्स होते हैं वो भी कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन करते हैं, तभी तो आपका हार्ट धड़कता है। लेकिन ये सब अभी नहीं पढ़ेंगे, ये हम लोग का आगे एक टॉपिक आने वाला है जिसको हम लोग बोलेंगे टाइप्स ऑफ मसल्स, वो हम लोग उसमें आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो मसल है या फिर Muscular System है, ये सबसे बेसिक चीज पे आपको मैंने समझाने की कोशिश कर दिया। और ये जो मसल्स है इसका इस्तेमाल हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं ये आपको बता दूं। अब मसल्स तो मैंने चलो बाइसेप्स दिखा दिया, लेकिन ये जितने भी टाइप के मसल्स होते हैं हर जगह इस्तेमाल होता है। चाहे मैं कुछ बोल रहा हूं तो ये जो मेरा चीक होता है, यानी कि ये जो मुंह का जो मसल्स है ये भी इस्तेमाल हो रहा है बोलने के लिए, ठीक है। मैं नाचूंगा, ठीक है, पैर का मसल्स इस्तेमाल हो रहा है, कुछ चीज मैं जिम कर रहा हूं तो मेरा हाथ का मसल्स इस्तेमाल हो रहा है। तो हर जगह laughing, crying, even jumping, talking, walking, cricket खेलना, हर चीज में आपका एक मसल्स इन्वॉल्व है दोस्तों। और यही चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है हमारा Muscular System या फिर मसल्स। क्लियर हो गया दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही प्रॉपर एंड अच्छे तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की। और मसल्स के बारे में और कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं बताना चाहूंगा कि जो हमारा मसल्स होता है ना, लगभग हमारे बॉडी के अंदर 600 टाइप्स के मसल्स प्रेजेंट होते हैं। ये भी आपको मैं बता दूं, लगभग 600 टाइप्स के मसल्स हमारे पूरे ह्यूमन बॉडी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। और मसल्स जो होता है ना, एक ह्यूमन एडल्ट बॉडी में 40% जो वेट होता है, मतलब एक इंसान का अगर 100 किलो वेट है तो 100 किलो में से 40% वेट कितना हो गया, लगभग 40 केजी, ठीक है। तो 40 किलो वेट या फिर 40% वेट जो होगा वो सिर्फ मसल्स का होगा। तो आप सोचोगे कि हमारे बॉडी में कितना मसल्स प्रेजेंट है, आप सोचो, दिमाग लगाओ, क्योंकि हमारे बॉडी में तो हड्डी भी प्रेजेंट है, खून भी प्रेजेंट है, पानी भी प्रेजेंट है, हर चीज प्रेजेंट है, लेकिन इसमें से 40% हिस्सा सिर्फ मसल्स है और बाकी जो जो हिस्सा होगा वो बोन होगा एंड साथ में जो हमारा ब्लड एंड ऑल जो भी चीजें है वो होगा। तो सोच सकते हो आप कितना इंपॉर्टेंट चीज है ये जानना। एंड हर जगह हमारा प्रेजेंट होता है छोटे छोटे मसल्स, आंखों में भी ये जो आई लीड है, पलक झपकता है, पलक झपक रहा है, ये भी क्या एक मसल्स है, वो भी मसल्स अपना काम कर रहा है। हंस रहे हो, टंग बाहर निकाल रहे हो, अंदर ऑर्गन्स काम कर रहे हैं, मसल्स, हाथ के मसल्स है, पैर के मसल्स है, हर जगह मसल्स इन्वॉल्व है और वो अपना अपना फंक्शन करते हैं। अब हम लोग बात कर लेंगे थोड़ा Muscular System के टाइप्स की, ठीक है।
Muscular system types, ठीक है। Muscular System के टाइप्स की बात करें तो generally there are two types of muscular system. Muscles की अगर हम बात करें दो टाइप के होते हैं। सबसे पहला जो बेसिक टाइप होता है उसको हम लोग बोलते हैं वॉलंटरी मसल्स। ये चीज आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज मैं जो बता रहा हूं वॉलंटरी मसल्स, ये आपको ध्यान में रखना है। तो वॉलंटरी मसल्स का मतलब क्या होता है? ऐसे टाइप के मसल्स जिसको आप कंट्रोल कर सकते हो, उस चीज को हम लोग बोलते हैं वॉलंटरी। क्योंकि आपने ये चीज शायद पहले भी पढ़ा होगा, voluntary action and involuntary action. कुछ ऐसे चीज होते हैं जो अपने आप आप कर सकते हो, जैसे कि मैं कुछ बोल रहा हूं तो मैं कंट्रोल कर पा रहा हूं मैं क्या बोल रहा हूं, तो ये क्या है, मेरा वॉलंटरी एक्शन है। कुछ चीज मैं कंट्रोल नहीं कर पाता, जैसे आंखें झपकना, अब मैं कितना भी कंट्रोल कर लूं, ऐसा करके रख लूं, फिर भी मेरा एक टाइम आएगा कि मेरे जो पलकें होंगी वो झपक जाएंगी। क्यों? क्योंकि ये मैं कंट्रोल नहीं कर पाऊंगा, इनवॉलेंट्री एक्शन है। दिल का धड़कना इनवॉलेंट्री है, नहीं कंट्रोल कर सकता। सोचना, थिंकिंग नहीं कंट्रोल कर सकता, अपने आप सोच आएगी। तो that's all, ये सब चीजें को हम लोग क्या बोलते हैं, वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री। तो हम सबसे पहले बात करेंगे वॉलेंट्री मसल्स के, यानी कि कुछ ऐसे मसल्स होते हैं जिसको हम लोग खुद से कंट्रोल कर पाते हैं, वो मसल्स के मूवमेंट को, जैसे कि बाइसेप्स का मतलब हाथों के मसल्स का, पैरों के मसल्स का, मेरे बोलने के मसल्स का, टॉकिंग, वॉकिंग, लाफिंग, थ्रोइंग, ये हर एक चीज जो होता है वो हम अपनी मर्जी से कर पाते हैं, हमारे एक्शंस के हेल्प से कर पाते हैं। तो ऐसे टाइप के मसल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, वॉलंटरी मसल्स बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? इसमें एग्जांपल्स आप बहुत सारे लिख सकते हो, जो भी आप अपनी मर्जी से काम कर पा रहे हो, movement of hand, running, walking, talking, ये सभी में मसल्स जो इन्वॉल्व होते हैं वो वॉलंटरी मसल्स होते हैं। सेकंड हम लोग बात करेंगे इनवॉलंटरी मसल्स का, ठीक है। इसका उल्टा जो होता है वो होता है इनवॉलंटरी मसल्स। अब ये इनवॉलंटरी मसल्स का मतलब क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया कि वॉलंटरी मतलब हम लोग खुद से कंट्रोल कर पाते हैं, तो इनवॉलंटरी का मतलब ये रहेगा ऐसे टाइप के मसल्स के मूवमेंट जो हम लोग कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। तो बहुत सारे ऐसे मसल्स के मूवमेंट है जो हम लोग कंट्रोल नहीं कर पाते, जैसे कि सांस लेना, तो आपने सांस ले लिया, सांस छोड़ दिया, ये आप खुद से कंट्रोल कर रहे हो क्या? नहीं, आप अपनी मर्जी से ले तो सकते हो, लेकिन अगर आप रुकोगे तो वो अपने आप होगा। आप देख, आप सोचो आप कुछ और काम करने लग जाओ, देखो आपका सांस लेना और सांस छोड़ना ये अपने आप होता है, आप खुद से नहीं करते हो, ठीक है ना। ब्रीदिंग करना हो गया, स्नीजिंग हो गया, छींक जाते हो, आईलिड का झपकना, पलक झपकना, अंदर का हार्ट बीट धड़कना, डाइजेशन होना, आप जो खाते हो खाना अपने आप पच जाता है, कि आप बोलते हो कि पच जा भाई, ऐसा तो बोलते नहीं हो ना, अपने आप पच जाता है। तो ये सभी चीज जो है दोस्तों इनवॉलेंट्री मसल्स में आ जाते हैं, यानी कि जो भी ऐसे काम करने वाले मसल्स जो इन्वॉल्व है इनवॉलेंट्री एक्शन के लिए, ये सभी चीज किसमें आ जाते हैं, हमारे इनवॉलेंट्री एक्शंस में आ जाते हैं। और ये जो टाइप के मसल्स होते हैं वो इनवॉलेंट्री मसल्स हम लोग बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक भी आपको बहुत ही आसानी से एंड इजीली समझ में आ गया होगा, कुछ ज्यादा हार्ड नहीं है देखा जाए तो, बस दिमाग लगता है, कंसेप्चुअल नॉलेज की जरूरत होती है और कुछ नहीं। ओके नेक्स्ट, अब यहाँ पे तो आप आपने समझ लिया कि, अ, Muscular System के टाइप्स क्या होते हैं। दो टाइप के मेन होते हैं, वॉलंटरी मसल्स होते हैं, इनवॉलंटरी मसल्स होते हैं। चलो ठीक है, ये चीज आपको समझ में आ गया। और दो इंपॉर्टेंट, अ, एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, Muscular System के टाइप्स आपसे पढ़ने हैं, लेकिन मसल्स कौन-कौन से टाइप होते हैं। अभी, अभी तक आपने मसल्स पढ़ा, लेकिन मसल्स के टाइप कौन-कौन से होते हैं हमारे, वो हम लोग को पढ़ना है, ठीक है। तो वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है मसल्स के टाइप, ठीक है। ये भी हम लोग देख लेते हैं फटाफट से, एंड फिर हम लोग आज का ये लेक्चर को स्टॉप करेंगे। एंड फिर जब भी हम लोग अगला लेक्चर आपके लिए लेकर आएंगे उसमें और भी बेहतरीन टॉपिक, यानी कि Digestive System, यानी कि आपका खाना कैसे पचता है और कौन-कौन से ऑर्गन इसमें हेल्प करते हैं, ये आपको बड़ा मजा आएगा पढ़ने में। देखो बायोलॉजी जो होता है ना काफी मजेदार चीज है, ठीक है ना। तो ये आप लोग जो साइंस पढ़ रहे हो ना, ये सेवन्थ का ये जो चैप्टर है आपका, ये बायोलॉजी का पार्ट है, तो बहुत ही मजेदार चीज है। अगर आप ध्यान दोगे ना, हर चीज इतना अच्छे से समझ में आएगा ना कि आप टॉप करोगे अपने स्कूल में जब भी आपका स्कूल कॉलेज खुल जाएगा। तो ये चीज ध्यान में रखना। तो मैं बात कर रहा था टाइप्स ऑफ मसल्स की, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ मसल्स कौन कौन से हैं ये मैं आपको बता दूंगा, टाइप्स ऑफ मसल्स। ओके, तो सबसे पहले टाइप्स ऑफ मसल की बात करेंगे तो जनरली हम बात करें, वैसे तो बहुत सारे टाइप के मसल्स होते हैं, लेकिन मेन हम लोग को दो से तीन टाइप का मसल्स जो है हम लोग को पढ़ना है। तो कौन कौन से दो से तीन टाइप के मसल्स होते हैं वो हम लोग को पढ़ना है। सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे हमारा टाइप का मसल जिसको हम लोग बोलते हैं स्केलेटल मसल्स, ठीक है, स्केलेटल मसल्स, ठीक है। तो स्केलेटल मसल्स नाम से आपको पता चल जाएगा, स्केलेटल यानी कि स्केलेटॉन। स्केलेटॉन मतलब होता है आपकी हड्डियां, ढांचा। ढांचा मतलब क्या होता है, आपके जो बॉडी में शेप आया है ना, आपके बॉडी में जो शेप है, दिख रहा है ये आदमी दिख रहा हो नहीं नहीं, तो जो शेप मेरे अंदर जो आया है वो किसके वजह से आया, हड्डी के वजह से आया। अगर हड्डी नहीं होता तो हम कैसे दिखते, पूरा चमड़ी चमड़ी दिखते। वो एक एलियन था बेन टेन में, वो मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, वो ऐसे दिखता, ठीक है। तो वो पॉसिबल ही नहीं है। तो मतलब क्या हो गया कि इंसान हो गए, जानवर हो गए, हर चीज का एक शेप जो होता है वो किसके वजह से आता है, बिकॉज ऑफ बोन्स, यानी कि स्केलेटन की वजह से आता है। तो वो स्केलेटल मसल्स को हम लोग क्या बोलेंगे कि बोन के ऊपर जो मसल्स होते हैं नॉर्मली, ठीक है, जो आपके स्केलेटन से जुड़े होते हैं, जैसे कि आपके हाथ है, या तो आपको हाथ दिख रहा है मेरा, तो हाथ के अंदर क्या है, बोन तो है, यानी कि स्केलेटन है, लेकिन उसके ऊपर जो मसल्स चढ़ा हुआ है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्केलेटल मसल। वैसे आपके हाथ और पैर के जितने भी मसल्स होते हैं, ठीक है ना, आपके हाथ और पैर की अगर मैं बात करूं, दोनों आपका हाथ और पैर अगर हम ज्वाइन कर दिया जाए तो उसमें जो मसल्स होते हैं और दोनों को जोड़ने वाले भी जो मसल्स होते हैं, ये सभी चीज मसल्स को हम लोग क्या बोलेंगे, आप लोग का सबसे पहला टाइप का मसल जिसको बोलते हैं स्केलेटल मसल्स। और इनका काम यही होता है कि हमारे बॉडी को एक प्रॉपर शेप देना, क्योंकि अगर ये मसल्स नहीं तो हम लोग कुछ अलग ही दिखेंगे, एकदम अलग ही जानवर दिखेंगे, ठीक है ना। तो वो हम लोग बोल नहीं सकते, बट नॉर्मली जो स्केलेटल मसल्स होते हैं हमारे स्केलेटन के ऊपर होते हैं, हाथों में, पैरों में, ये पूरा जो मसल्स होता है, बाहर का जो दिख रहा है आपको, बाहर का जो भी मसल्स आपको दिख रहा है, हाथ पैर पीछे आगे सब जगह ये जो मसल्स होते हैं वो स्केलेटन के ऊपर मसल्स है, स्केलेटन से कनेक्टेड है, टच है। किससे टच है, टेंडन के हेल्प से। बताया था ना मैंने, टेंडन के हेल्प से बोन और मसल्स जुड़े हुए रहते हैं। तो ऐसे टाइप के मसल्स को हम लोग बोलते हैं स्केलेटल मसल्स। और ये वॉलेंट्री मसल्स होते हैं, यानी कि अपने मर्जी से हम इनको हिला सकते हैं, जैसे कि हाथ को हिला सकता हूँ, पैर को हिला सकता हूँ, ठीक है ना, कमर को ट्विस्ट कर सकता हूँ, शोल्डर को रोटेट कर सकता हूँ, ये देखो शोल्डर को रोटेट कर सकता हूँ। तो हर चीज जो है हम लोग अपनी मर्जी से कर सकते हैं, यानी कि ये मसल्स क्या होते हैं, वॉलेंट्री मसल्स होते हैं, जैसा हमने पहले भी डिस्कस किया है। ये हो गया सबसे पहला टाइप का मसल्स। दूसरे टाइप के मसल्स की मैं बात करूंगा यहाँ पे, जो कि अगेन बहुत इंपॉर्टेंट माना जा, माना जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं कार्डियक मसल्स। अब कार्डियक मसल्स को हम लोग एक और नाम से जाना जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं हार्ट मसल्स, ठीक है ना, हार्ट मसल्स भी बोलते हैं। दिल में जो मसल्स होता है, ठीक है ना, दिल के आसपास या फिर दिल जो आपका होता है हार्ट, ठीक है, वो जो मसल्स होता है इसको हम लोग हार्ट मसल्स बोलते हैं या फिर कार्डियक मसल्स बोलते हैं। एंड इनका मेन काम क्या होता है, जिस प्रकार मैंने आपको स्टार्ट में ही बताया, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन का एक टेक्निक बताया। तो मसल्स क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन हर मसल्स करता है, लेकिन जो हमारा हार्ट होता है ना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कॉन्ट्रैक्शन के लिए, रिलैक्सेशन के लिए। एक टाइम पे आप हाथ को कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्सेशन नहीं करोगे तो काम चल जाएगा, लेकिन अगर ये दिल जो है हमारा हार्ट जो है, अगर वो कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन नहीं करेगा तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि अगर वो कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन नहीं कर रहा है, इसका मतलब वो धड़क नहीं रहा है, और धड़केगा नहीं तो ब्लड को पंप नहीं करेगा और आपके जो वाइटल ऑर्गन्स है उसको ब्लड नहीं मिलेगा और आपकी जान भी जा सकती है। जैसे कि आपको पता है heart is the main thing और हमारे बॉडी के अंदर। तो आपको ये चीज़ याद रखना है कि जो हमारा बीटिंग ऑफ हार्ट होता है वो हार्ट मसल्स के वजह से होता है, यानी कि जो दिल में मसल्स प्रेजेंट होते हैं वो कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। एक बार एक बार जो दिल होता है हमारा एक बार कॉन्ट्रैक्ट होगा फिर रिलैक्स होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा रिलैक्स होगा। जब वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है यानी कि ब्लड को अपने पास जमा कर रहा है, और रिलैक्स जब होगा तो ब्लड को अपने पास से भेज दे रहा है दूसरे ऑर्गन्स के पास, फिर से वो घूम फिर के ब्लड जब उसके पास आएगा तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा, फिर जब रिलैक्स करेगा तो ब्लड को भेजेगा, और ये कंटिन्यूसली साइकिल चलता रहता है ना। वी नो दैट कि हमारे बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन होता है पूरे टॉप टू बॉटम, सर से लेकर पैर तक पूरा ब्लड जो है घूमता रहता है, पूरे दिनों रात घूमता रहता है, सोते भी रहते हैं तो भी घूमता रहता है, अपने आप होता है। तो इसके लिए ये जो टाइप के मसल्स होते हैं ना, यानी कि जो कार्डियक मसल्स होते हैं, हार्ट के मसल्स होते हैं, वो इनवॉलेंट्री माने जाते हैं, यानी कि इनके ऊपर कोई किसी का कंट्रोल नहीं होता है, बस नहीं होता है, ये अपने आप से कंट्रोल होते हैं। और ऐसे टाइप के मसल्स को हम लोग कार्डियक मसल्स बोलते हैं। और इसका एक रेट दिया हुआ है कि जो कार्डियक मसल्स होता है ना, लगभग एक बार रिलैक्स और एक बार कॉन्ट्रैक्ट जब करता है, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन जब करता है तो लगभग हर मिनट में सत्तर बार करता है, मतलब सत्तर बार contract relaxation, contraction relaxation, contraction relaxation, एक मिनट में साठ एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं। तो आप सोच सकते हो हर सेकंड में वो एक से ज़्यादा होता है, तभी तो साठ साठ सेकंड में सत्तर बार हो रहा है। तो आप सोच सकते हो ये नॉर्मल है, कभी कभी ज़्यादा भी हो जाता है, कम भी हो जाता है, डिपेंड कि आप आराम कर रहे हो या फिर बहुत तेज भाग रहे हो। बहुत तेज भागते हो तो दिल का धड़कन देखो फास्ट हो जाता है, यानी कि ब्लड सप्लाई की ज़्यादा जरूरत पड़ती है, इसके लिए फास्ट हो जाता है, देखा होगा आपने। तो ये सब चीज़ की चर्चा अभी नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग को पढ़ना है पहले कार्डियक मसल्स या फिर हार्ट मसल्स। तो आपको याद रखना है दिल में रहने वाला जो मसल्स है that is known as the cardiac muscles, involuntary होता है क्योंकि हम लोग उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, सत्तर बार धड़कता है एक मिनट के अंदर, ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एक और टाइप के मसल्स जिसका नाम है थर्ड टाइप ऑफ मसल्स, जिसको हम लोग बोलते हैं स्मूथ मसल। स्मूथ मतलब क्या होता है, एकदम मुलायम, ठीक है, स्मूथ है ना, एकदम मुलायम है, तो आ, नाम भी उसका ऐसे ही है स्मूथ मसल्स, लेकिन ये सही में स्मूथ होते हैं इसलिए इनका नाम रखा है स्मूथ मसल्स। तो ऐसे टाइप के मसल्स जो स्मूथ होंगे तो कहां प्रेजेंट होंगे, हमारे अंदर प्रेजेंट होंगे, क्योंकि देखो ये मसल जो है टच करके देखो कितना ज़्यादा स्मूथ नहीं है, थोड़ा सा चिपचिपा हार्ड और थोड़ा रफ भी लगता है कभी कभी, इसके लिए काम चल जाता है। बाहर हमारा जो मसल्स होता है उसका काम चल जाता है, लेकिन अंदर के जो मसल्स होने चाहिए वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होने चाहिए, तभी जाके वो अपना फंक्शन बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो there are various types of muscles. अगर हम बात करें हमारे अंदर के जितने भी ऑर्गन्स होते हैं, किडनी, हार्ट को छोड़ के, क्योंकि हार्ट आपका ये कार्डियक मसल्स अकेला बना रहा है, ठीक है ना, लेकिन इसको छोड़ दिया जाए तो किडनी हो गया, लंग्स हो गया, स्टमक हो गया, इंटेस्टाइन हो गया, ठीक है ना, लिवर हो गया, ये सभी चीज के जो मसल्स होते हैं वो किससे बने होते हैं, ये टाइप के मसल्स यानी कि स्मूथ मसल से बने होते हैं। और अगेन ये जो टाइप के मसल्स का जो मूवमेंट होता है वो इनवॉलेंट्री होता है, यानी कि हम लोग इसको कंट्रोल नहीं कर सकते, क्योंकि ऑब्वियसली आप बोलो किडनी क्या करता है, एक्सक्रीशन का काम करता है, यानी कि आप जो भी पानी पीते हो, खाना खाते हो, तो उसमें से फिल्ट्रेशन का जो काम करता है और हार्मफुल चीजों को निकाल के हमारे टॉयलेट के थ्रू उसको बाहर निकाल देता है, ठीक है। तो किडनी ये अपने आप करता है ना, हम लोग बोलते हैं क्या किडनी को चल भाई तू अपना फिल्टर चालू कर, हम तो बोलते नहीं है, ये अपने आप होता है, दिनों रात होता रहता है, तो ये इनवॉलेंट्री है। डाइजेशन, जो भी आप खाना खाते हो ये अपने आप डाइजेस्ट करता है। तो यानी कि जितने भी मसल्स होते हैं ना, स्मूथ मसल्स जितने भी ऑर्गन्स के पास होते हैं, ये इनवॉलेंट्री मसल्स होते हैं, अपने आप इनका फंक्शन चलता रहता है। और बहुत सारे वाइटल ऑर्गन्स हमारे जो बॉडी के अंदर होते हैं, अलग अलग शेप में अलग अलग तरीके से जो काम करता है वो बिकॉज ऑफ दिस मसल्स जो है वो कर पाते हैं। इसके लिए इसको स्पेशल मसल्स भी कहा जाता है। स्मूथ मसल्स तो है लेकिन स्पेशल मसल्स है, क्योंकि अगर ये नहीं होंगे तो हमारे बॉडी के अंदर के ऑर्गन्स जो है काम नहीं कर पाएंगे, तो ये इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
और हमेशा याद रखना कि जितने भी मसल्स होते हैं ना, हर एक मसल्स की अगर मैं बात करूं, ये सब ना जोड़ियों में काम करते हैं, यानी कि ग्रुप में काम करते हैं। जोड़ी नहीं बोलूंगा, ग्रुप में काम करते हैं, क्योंकि हर एक को किसी न किसी की जरूरत है। लंग्स को यहाँ पे हमारे नोज की जरूरत है, फैरिंग्स की जरूरत है, फिर डायफ्रागम होता है उसकी जरूरत है, फिर वहां से ऑक्सीजन लेगा तो ब्लड लेके जाएगा उसको, नर्व्स हो गया। तो हर चीज़ जो है आपस में डिपेंडेंट होते हैं, यानी कि एक मसल्स अगर कॉन्ट्रैक्ट होता है दूसरा मसल्स जो है वो रिलैक्स होता है और इसी प्रकार चलता रहता है। तो जैसे मैंने एग्जाम्पल भी आपको बताया, बाइसेप्स अगर कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ट्राइसेप्स जो है रिलैक्स होगा, बाइसेप्स को रिलैक्स करूंगा तो ट्राइसेप्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, यानी कि हर चीज जोड़ियों में होता है, यहाँ पे ग्रुप में होता है। दैट्स वाई ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है फ्रेंड्स? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये muscles and type of muscles आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो बस आज के लिए हमें इतना ही पढ़ना था। हमारा जो चैप्टर का पहला लेक्चर था, ये पहला जो पार्ट था जिसमें हमें पढ़ना था Muscular System के बारे में कि मसल्स क्या होता है, Muscular System क्या होता है, कौन कौन से मेन टाइप के Muscular System होते हैं, वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री, और मसल्स के भी कौन कौन से टाइप होते हैं और कौन कौन से ऑर्गन्स में प्रेजेंट होते हैं, कौन से टाइप के मसल्स, ये हमने देख लिया। एंड मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को बहुत ही अच्छे से ये चीज क्लियर हो गया होगा, क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट लेक्चर में आपके लिए लेकर आऊंगा हमारा ये चैप्टर का सेकंड पार्ट, जिसको हम लोग बोलते हैं Digestive System, यानी कि हमारा खाना कैसे पचता है, कौन कौन से ऑर्गन होते हैं Digestive System में एंड किस प्रकार वो फंक्शन करता है, ये सभी चीज हम देखेंगे लेकिन हमारे अगले लेक्चर में। तो आपको बस थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, आपको अपना अगला लेक्चर इस चैप्टर का मिल जाएगा जल्द से जल्द। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा है हमारा आज का लेक्चर वीडियो दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताना है और अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया दोस्तों, यूजफुल लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.